टेक्निकल Jugaad Hindi चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि हमारी आने वाली लेटेस्ट वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। तो जब हम सॉकेट के अंदर लगाते हैं तो यहाँ पे ना तो कोई वोल्टेज आ रही है और ना ही ये जो एलईडी है चार्जिंग ये नहीं जल रही और ना ही हमारी बैटरी चार्ज। नमस्कार दोस्तों, टेक्निकल Jugaad Hindi चैनल की एक नई वीडियो में आपका एक बार फिर से स्वागत है।
नमाज़ हो रही है।
मेरा नाम है राज और आज की वीडियो के अंदर फ्रेंड आप देख सकते हो कि मेरे पास एक टॉर्च आई हुई है रिपेयरिंग के लिए, जिसे मैंने पहले से ही खोल के रखा हुआ है ताकि थोड़ा सा आपका टाइम बचा सकूँ। अब इस टॉर्च के अंदर देखिए फ्रेंड, पहले मैं आपको दिखा दूं कि ये थोड़ी सी लंबे साइज की टॉर्च है और इसके अंदर दो बैटरी लगी हुई है। ये देख लो, इस टाइप की दो बैटरी लगी है। अब इसमें प्रॉब्लम क्या आ रही है वो पहले हम देख लेते हैं। तो प्रॉब्लम इसके अंदर ये है फ्रेंड कि इसके अंदर ये वाली पिन सिस्टम दे रखा है, ये तो आपको पता ही होगा फ्रेंड और आप यूज भी करते होंगे। तो इसको हम सॉकेट के अंदर लगाते हैं। अब इसको जब हम सॉकेट के अंदर लगाते हैं तो यहाँ पे ना तो कोई वोल्टेज आ रही है और ना ही ये जो एलईडी है चार्जिंग ये नहीं जल रही और ना ही हमारी बैटरी चार्ज हो रही है। तो इस टाइप की प्रॉब्लम अगर आपके पास भी ऐसी कोई टॉर्च है उसके अंदर है तो आप इस वीडियो को देख के स्टेप बाय स्टेप चेक करके अपनी प्रॉब्लम को रिपेयर कर सकते हो। मैं सब कुछ आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि सबसे पहले आपको क्या चेक करना है, उसके बाद क्या चेक करना है, अगर वो चीज़ ठीक है तो उसके आगे क्या चेक करना है, क्योंकि इस तरीके से जब हम चेक करते हैं तो वो प्रॉब्लम एक्चुअल में हमें पता चल जाती है और हम उसे रिपेयर कर लेते हैं। तो वीडियो को आगे स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा फ्रेंड कि अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तभी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करें, अदरवाइज वीडियो को डिसलाइक करें। तो चलिए फ्रेंड, ज़्यादा समय न गवाते हुए वीडियो कंटिन्यू स्टार्ट करते हैं। तो देखो भाई, अगर आपके पास इस टाइप की चाइनीज टॉर्च हो, किसी भी मॉडल में हो, पतली हो, मोटी हो, काली हो, पीली हो, तो आपको करना क्या है, जब भी आपके पास इस टाइप की प्लग वाली टॉर्च हो तो आपको सबसे पहले जब आप अपनी टॉर्च को खोलो तो सबसे पहले आपको क्या चेक करना है, वायर वगैरह देख लेनी है। वायर अगर सब अपनी जगह पे जुड़ी हुई है तो आपको बोर्ड को अच्छे से देखना है। कोई कंपोनेंट जैसे इसके अंदर कई बार कैपेसिटर हमारे फट जाते हैं, ये हमारा पीएफ फट जाता है, या कोई आईसी वगैरह या फिर रेजिस्टेंस वगैरह ये जल जाते हैं, तो ये सारी चीज़ें आपको पहले मोटा मोटा देख लेना है, आंखों से ट्रेसिंग कर लेनी है। तो यहाँ पे देखने पे तो फ्रेंड हमें यहाँ पे कुछ भी ऐसा नहीं लग रहा है कि कुछ हमारा जला हुआ है या फिर कुछ खराब हुआ लग रहा है। तो अब आपने बोर्ड को चेक कर लिया, वायर को चेक कर लिया, सबसे पहले ये काम रहेगा। उसके बाद फ्रेंड हम क्या अब चेक करेंगे, अब बोर्ड को चेक करेंगे मल्टीमीटर से, कुछ कंपोनेंट्स को चेक करेंगे। अब कैसे चेक करेंगे, तो सबसे पहले आपको ये देखना है कि ये जो हमारी सप्लाई वायर है ये कहाँ पे आ रही है। तो ये सप्लाई वायर फ्रेंड सबसे पहले ये देखिए यहाँ पे बना हुआ है AC one AC two point बना हुआ है। तो यहाँ पे इस दो पॉइंट पे सप्लाई वायर आ रही है। अब ये सप्लाई वायर कहाँ पे जा रही है इस बोर्ड को अगर आप ध्यान से देखो फ्रेंड, तो यहाँ से एक वायर आ रही है, एक यहाँ से आ रही है। तो ये हमारी जा रही है इस ब्रिज रेक्टिफायर आईसी के अंदर। तो अब हम सबसे पहले इस आईसी को चेक करेंगे, क्योंकि ये इसका मेन काम होता है। कई आपने ऐसे सर्किट देखे होंगे टॉर्च के, उसके अंदर चार डायोड लगे होते हैं। तो ये एक ब्रिज रेक्टिफायर आईसी की तरह इसका शेप दे दिया है और इसको आप चार डायोड को जोड़ के भी बना सकते हो। तो सबसे पहले हम कहाँ पे चेक करेंगे, क्योंकि यहाँ से सप्लाई हमारी इस वाले ब्रिज रेक्टिफायर पे आती है, उसके बाद ये आगे जाती है। तो हमें वैसे देखने में तो ये आईसी सही लग रही है। अब इसको हम मल्टीमीटर से भी चेक करेंगे और ये आपको चेक करना आना भी चाहिए। तो चलिए इसको अब हम चेक करते हैं और ऐसे ही चेक करते करते फिर हम आगे बढ़ेंगे, आगे रेजिस्टेंस वगैरह ये सब कुछ देखेंगे। तो पहले हमें इसको ही चेक करना है, तो चलो इसको हम चेक कर लेते हैं। तो ब्रिज रेक्टिफायर आईसी को या डायोड को चेक करने के लिए हमें अपने मल्टीमीटर को बजर मोड पे सेट करना पड़ेगा, तो जो कि पहले से मैंने सेट कर रखा है। अब इसको मैंने बजर मोड पे सेट कर रखा है। तो ये देखिए इस तरीके से आपको मल्टीमीटर को चेक भी कर लेना है। देख लो आप यहाँ पे बीप आ रही है। अब हमें क्या चेक करना है, सबसे पहले हम इस साइड चेक करेंगे। तो इस साइड में देखिए कोई बीप वगैरह नहीं मिल रही है, इसका मतलब ये बिल्कुल ओके है इस साइड में। आप दोनों तरफ घुमा के देख लो, प्रो को बदल के देख लो, ठीक है। तो यहाँ पे तो कोई प्रॉब्लम नहीं नजर आ रही है, ये बिल्कुल सही लग रहा है। अब उसके आगे फ्रेंड जब यहाँ से सप्लाई जाती है तो ये आगे ना प्लस माइनस होके निकलती है, तो इसके अंदर ना प्लस माइनस लिखा भी होता है आईसी के अंदर। तो ये देखिए फ्रेंड जूम करने के बाद इस टाइप से ध्यान से देखिए, यहाँ पे प्लस का सिंबल बना हुआ है, ये देखिए इसका मतलब ये प्लस यहाँ पे आएगी हमारी सप्लाई और यहाँ पे माइनस का सिंबल बना हुआ है, ये हमारी माइनस की सप्लाई यहाँ पे आएगी। अब पता नहीं आप वीडियो में देख पा रहे हो कि नहीं, लेकिन यहाँ पे दिखाई दे रहा है बोर्ड पे कोई सिंबल वगैरह नहीं बना हुआ है। तो इस तरीके से आपको देखना है। अब हम क्या करेंगे फ्रेंड, इसको प्लस और माइनस साइड वाली की तरफ से चेक करेंगे। तो देखिए फ्रेंड इसको कैसे चेक करना है आपको, ये देखिए यहाँ पे हमारे पास मल्टीमीटर है। तो मल्टीमीटर को देखिए फ्रेंड, ये इस साइड वाली लेग हमारी प्लस की है और इस साइड वाली माइनस की है। तो सबसे पहले हम इस साइड से इसको चेक करेंगे। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से हमें ब्रिज रेक्टिफायर को चेक करना है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड चेक करने पे कोई भी हमें वैल्यू नहीं आ रही है, मल्टीमीटर की स्क्रीन पे आप देख सकते हो। उसके बाद फ्रेंड हम यहाँ पे इस साइड चेक करेंगे और इसको अब यहाँ पे चेक करते हैं। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड इस साइड जब हमने इसको उल्टा लगाया, यानी प्लस वाले पॉइंट पे माइनस का, माइनस वाले पॉइंट पे प्लस का, तो यहाँ पे हमें बीप सुनाई दे रही है, जो कि यहाँ पे बीप हमें नहीं मिलनी चाहिए। इसका मतलब क्या हो गया फ्रेंड कि ये वाली जो हमारी ब्रिज रेक्टिफायर आईसी है ये खराब है। इसके अंदर क्या होता है फ्रेंड, अगर ये आईसी सही होती तो मैं सही आईसी आपको दिखाऊंगा अभी अभी। ये देखिए इसके अंदर मैं जब दोबारा से लगा रहा हूँ तो यहाँ पे बीप आ रही है, जबकि इसके अंदर बीप नहीं आनी चाहिए डायोड के अंदर। ये देखिए यहाँ पे बीप आ रही है, ठीक है ना। तो यहाँ पे बीप आ रही है, इसका मतलब क्या है फ्रेंड कि ये जो हमारा ब्रिज रेक्टिफायर है ये हमारा शॉर्ट हो चुका है, जिसकी वजह से यहाँ से एसी वोल्टेज तो जा रही है लेकिन यहाँ से आगे डीसी पास नहीं हो रही है, जिसकी वजह से ये आगे का सर्किट हमारा काम करता है, बैटरी वगैरह चार्ज होती है। तो इसी आईसी के अंदर हमारी प्रॉब्लम है। ये देख लो, ये ब्रिज रेक्टिफायर आईसी होती है फ्रेंड, और इसका काम क्या होता है कि ये एसी से डीसी में कन्वर्ट करती है, तभी ये सप्लाई हमारी बैटरी तक जाती है और बैटरी वगैरह को ये चार्ज करती है। तो कुल मिला के हमें अभी तो यहाँ पे डाउट हो रहा है। अब एक बार हम क्या करेंगे, इस ब्रिज रेक्टिफायर आईसी को बदल के देखेंगे। अगर आपके पास ब्रिज रेक्टिफायर आईसी नहीं है तो इस तरीके का डायोड भी आप जोड़ सकते हो। तो ये देखिए फ्रेंड, इस तरीके से चार डायोड को जोड़ के हम एक ब्रिज रेक्टिफायर भी बना सकते हैं। तो अगर आपके पास ये आईसी नहीं है तो आप इस तरीके से ब्रिज रेक्टिफायर बना के भी इसको लगा सकते हो। ये दोनों एक ही चीज है, बस इसको आईसी शेप में बना दिया और छोटा हो गया, इस बोर्ड के अंदर आसानी से फिट हो गया, और ये हमारा अलग से ऐसे चार डायोड को जोड़ के बनाना पड़ता है। तो फिलहाल मैं आपको बताऊंगा फ्रेंड कि ये वाला जो ब्रिज रेक्टिफायर आईसी है इसको आप इजीली कहाँ से निकाल सकते हो। तो देखिए फ्रेंड, आजकल आपको पता ही है कि घरों में काफ़ी सारे एलईडी बल्ब खराब होते रहते हैं, तो सभी एलईडी बल्ब के अंदर भी ये आपको ब्रिज रेक्टिफायर आईसी मिल जाएंगे। तो जैसे कि ये देखिए हमारे पास ये है एलईडी का बल्ब, तो यहाँ पे भी ये देखिए एक ब्रिज रेक्टिफायर आईसी लगी है, आप इसको यूज कर सकते हो। इसके अंदर भी लगी है, इसके अंदर भी लगी है, यानी जितने भी एलईडी बल्ब होते हैं सबके अंदर ये ब्रिज रेक्टिफायर लगी होती है, तो आप इजीली यहाँ से निकाल सकते हो। अगर आपके पास वो भी नहीं है तो ये देखिए एसी डीसी बल्ब डोब वाली होती है, उसके अंदर आपको मिल जाएगी। ये देखिए ये लगी हुई है ब्रिज रेक्टिफायर आईसी, इसको निकाल के आप यूज कर सकते हो। और अगर आपके पास वो भी नहीं है तो ये तो डोब हो गई, ये बहुत जल्दी खराब होते हैं, तो इसके अंदर भी एक ब्रिज रेक्टिफायर आईसी लगी होती है, आप इसको निकाल के भी यूज कर सकते हो। तो इतनी सारी जगह बड़ी आसानी से मिल जाएगी फ्रेंड, और नहीं तो फिर आप उस तरीके से चार डायोड को जोड़ के बना भी सकते हो। ठीक है, तो ये हम यहीं से निकाल लेंगे फ्रेंड, और उसके बाद मैं आपको चेक करा के फिर आपको बताऊंगा कि किस तरीके से जो हमारी सही ब्रिज रेक्टिफायर आईसी होती है उसके अंदर क्या होता है। तो ये देखिए फ्रेंड, ये मेरे पास एक ब्रिज रेक्टिफायर आईसी है जो कि मैंने पुराने एलईडी बल्ब के सर्किट से निकाली है। अब इस ब्रिज रेक्टिफायर को ये नहीं है फ्रेंड कि आप जब भी किसी पुराने सर्किट से कोई भी कंपोनेंट्स निकाल के यूज करते हो तो सबसे पहले आप उसे चेक करके ही लगाएं। हो सकता है कि ये आपने बोर्ड से निकालो, ये पहले से ही खराब हो, तो ये चीजें आपको ध्यान रखनी है। तो आप जब भी कोई भी पुराना कंपोनेंट्स निकालते हो किसी भी बोर्ड से यूज करने के लिए तो आप उसे चेक करके ही लगाएं। अब चलिए इसको अब हम चेक करेंगे और फिर इसको हम फिट करेंगे दोबारा से। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, इसके अंदर प्लस माइनस होता है, थोड़ा सा दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, दिख जाए तो अच्छी बात है। ये देख लो, तो इसमें देखिए यहाँ पे इस साइड में प्लस का सिंबल है हल्का सा, ये देखिए, ये प्लस का है और उस साइड माइनस का है, तो ज़्यादा साफ नहीं दिखाई दे रहा, लेकिन मेरे को साफ दिखाई दे रहा है। यहाँ पे देखिए फ्रेंड, ये वाले जो पॉइंट है पहले ये हमारे एसी के हैं, तो यहाँ पे आपको कोई भी वैल्यू नहीं मिलनी चाहिए, ना कोई बीप मिलनी चाहिए। इस तरीके से चेक करने पे यहाँ पे कुछ भी नहीं मिल रहा। और यहाँ पे अब हम चेक करते हैं पलट के, तो यहाँ पे ना बीप ना कोई वैल्यू, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे एसी सप्लाई आती है, तो यहाँ से भी कई बार अगर आपको बीप मिले तो समझ जाओ कि ये खराब हो चुकी है। अब इसको हम इस साइड से चेक करेंगे, तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, हमारा एक प्लस है एक माइनस है, तो हम एक बार इस तरीके से लगाएंगे। तो इस तरीके से लगाने पे आप देख सकते हो कि मल्टीमीटर की स्क्रीन पे हमें वैल्यू आ रही है, बीप नहीं आ रही है, ठीक है। और यही चीज़ होनी चाहिए कि आपको केवल वैल्यू मिलनी चाहिए, बीप नहीं आनी चाहिए। और इसको हम पलट के लगाएंगे तो यहाँ पे हमें कुछ भी नहीं मिलना चाहिए। अगर यहाँ पे कोई भी रीडिंग या बीप आ रही है तो समझ लो ये ख़राब है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि मल्टीमीटर की स्क्रीन पे हमें कुछ भी नहीं शो कर रहा है। इसका मतलब ये जो हमारा ब्रिज रेक्टिफायर है ये बिल्कुल ओके है और इसे हम अब उसके अंदर यूज करेंगे। तो अब देखिए फ्रेंड, किस तरीके से हमें यूज करना है, क्या क्या ध्यान रखना है लगाते समय। ऐसा नहीं है कि आप किसी भी तरीके से लगा दोगे, जिस तरीके से आप निकालोगे उसी तरीके से आपको इसको लगाना भी है। तो अब मैं क्या करता हूँ फ्रेंड, इसको पहले हॉट गन से इसको निकाल लेता हूँ। अब इसको हम निकालते हैं। आपको ऐसे लेग पे इसको हीट मारनी है हल्की हल्की, और ये बड़े आराम से निकल जाएगा इस तरीके से। ये देखिए फ्रेंड, ये मैंने निकाल लिया है एसएमडी की मदद से इसको। अब इसको देखिए फ्रेंड, ये हमारा ख़राब हो चुका है और इसको अब हम रखते हैं साइड में। और ये हमारे पास जो हमने चेक करके अभी चेक किया है ये बिल्कुल ओके है। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड, इस तरीके से जब आप निकाल लेते हो तो यहाँ पे नीचे ध्यान से देखो बोर्ड के, यहाँ पे सिंबल बना हुआ है प्लस माइनस का, ये देख लो, इसके अंदर बोर्ड के अंदर बना हुआ है। ये देखिए, ये प्लस का है, ये माइनस का है। और आपको ये चीज़ यहाँ पे देख के लगानी है कि हमारा इसके अंदर प्लस कौन सा है, माइनस कौन सा है। और वो मैंने आपको बता ही दिया है, इस साइड से हमें दिखाई भी दे रहा है, ये आगे की तरफ ये प्लस है और ये माइनस है। तो हमें इसे इसी डायरेक्शन में लगाना है, कहीं आप इसको उल्टा मत कर देना। ये चीज़ आपको ध्यान से आईसी के अंदर ध्यान से देख के फिर लगाना है, क्योंकि अगर आपने उल्टा कर दिया तो फिर कोई और प्रॉब्लम हो जाएगी, या हो सकता है आपका बोर्ड का ये कैपेसिटर वगैरह फट जाए या कुछ और प्रॉब्लम हो जाए। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। तो हम इसको बिल्कुल देख के लगाएंगे। तो यहाँ पे मुझे साफ साफ दिखाई दे रहा है ये प्लस है, ये माइनस है, ये हमारी एसी वाली हुआ है। तो इसको हम इस तरीके से रखेंगे। देखिए इस तरीके से रखने के बाद आपको क्या करना है, इसको बिल्कुल सही पोजीशन पे आपने रख लिया इस तरीके से। अब हमें क्या करना है, अपना सोल्डर आयरन लेना है और इससे इसके ऊपर ऐसे एक तरफ फिट कर देना है। आपको हल्का सा आपने फिट कर दिया, ये सेट हो गया। उसके बाद आपको ऐसे इसकी चारों लेग पे यहाँ पे मैंने सोल्ड कर दिया है इस तरीके से। और आप देख सकते हो फ्रेंड कि ये बिल्कुल अच्छे तरीके से लग चुका है। तो अब हम देखते हैं फ्रेंड इसको चेक करके, क्योंकि हमने ब्रिज रेक्टिफायर आईसी को तो बदल दिया है और इसको अब हम दोबारा से सीरीज से चेक करेंगे और सप्लाई दे के देखेंगे फ्रेंड कि ये यहाँ पे हमारी सप्लाई आई कि नहीं आई, हमारी चार्जिंग एलईडी जल रही है कि नहीं जल रही, क्योंकि हमारी मेन यहाँ से ही प्रॉब्लम थी अभी तो तो फ़िलहाल इसको हम चेक करेंगे, हमारी प्रॉब्लम सोल्व हुई है कि नहीं हुई। तो इसको अब हम सीरीज़ से चेक करेंगे। यहाँ पे ये देख लो मेरे पास सीरीज़ है, ये लैंप है, सीरीज़ लैंप बना रखा है मैंने, और इसको मैं यहाँ पे रखता हूँ और इसको मैं सप्लाई लगा, मैं लगा देता हूँ इस तरीके से, ठीक है। और ये मैंने सप्लाई लगा दी है और आप बल्ब को ध्यान से देखो, उसके अंदर लाइट आ रही है। ये देखिए हल्की सी लाइट आपको जलती हुई दिखाई दे रही होगी। इस साइड में घुमा दूँ मुँह ताकि देख पाओ यार, नहीं तो फिर आप कहोगे कि वैसे उल्लू बना दिया। ये देखो इसके अंदर सप्लाई आ रही है। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड, हमें इसको ध्यान से लगाना है क्योंकि ये एसी सर्किट है और अपना हाथ कहीं टच ना हो जाए किसी में, नहीं तो झटका बहुत तेज लगेगा, आपको पता ही है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, हमें क्या करना है, ये जो दो ग्रीन वायर आई है जो कि हमारे उस प्लग से लगी हुई है, इससे ये भी दिखा दूं मैं आपको, ये यहाँ से लगी हुई है। तो इसी दो पॉइंट को आपको देखना है। तो ये जो दो वायर लगी हैं, एक तो हमारे इस पॉइंट पे लगी है और एक इस पॉइंट पे लगी है, तो यहीं पे हमें टच करके देखना है। और ये एलईडी का भी मुंह देख लें थोड़ा सा, ताकि ये भी आपको दिखाई देना चाहिए, पता कैसे चलेगा। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, एलईडी भी आपको दिखाई दे रही है। अब देखिए मैं टच कर रहा हूँ तो आप देख सकते हो फ्रेंड कि एलईडी के अंदर लाइट आना स्टार्ट हो चुकी है और हमारी चार्जिंग स्टार्ट हो चुकी है। जबकि अभी तक क्या हो रहा था, जब इसको हम लगा रहे थे तो वहाँ तक सप्लाई ही नहीं जा रही थी और जिस वजह से हमारी बैटरी ये चार्ज नहीं हो रही थी। तो हमारी एलईडी जल रही है, देखिए मैंने तार को हटाया और फिर ये देखिए मैं दोबारा से लगा रहा हूँ तो ये हमारी लाइट जल रही है। ठीक है, हमारी चार्जिंग एलईडी जल रही है। तो इस पर वोल्टेज आ चुकी है फ्रेंड और ये हमारी जो प्रॉब्लम है ये सोल्व हो चुकी है। तो इस तरीके से फ्रेंड देखा आपने कि एक ब्रिज रेक्टिफायर खराब होने की वजह से ये पूरा का पूरा सर्किट हमारा काम नहीं कर रहा था, क्योंकि जो मेन सप्लाई हमारी जाती है इस ब्रिज रेक्टिफायर से ही होके जाती है। ये क्या करता है, हमारी एसी सप्लाई को डीसी में कन्वर्ट करता है, उसके बाद ही सप्लाई हमारी बैटरी तक जाती है, जिससे हमारी बैटरी वगैरह चार्ज होती है। तो ये हमारा जो ब्रिज रेक्टिफायर है ये छोटा सा ये ख़राब हो गया था और ये हमने रिप्लेस कर दिया। और ये भी मैंने आपको बता दिया कि आप इजीली तरीके से कहाँ से निकाल सकते हो पुराने एलईडी के सर्किट से, या आपके पास डोब वाला सर्किट हो या फिर आपके पास एसी डीसी बल्ब वाला सर्किट हो, उसके पीछे आपको ये आईसी मिल जाएगी, बड़े आराम से आप निकाल के यूज कर सकते हो। तो मैंने भी यही किया है और ये हमारी जो प्रॉब्लम है चार्जिंग की ये फिक्स हो चुकी है। और इसी तरीके से फ्रेंड आपको टॉर्च को देखना है। अब ये टॉर्च ना बिल्कुल फ्रेश थी, यानी दो तीन दिन पहले ही मैंने इसको बेचा था फ्रेंड, और ये मेरे ही कस्टमर की थी और नई टॉर्च थी बिल्कुल। लेकिन जब उन्होंने इसको चार्ज किया तो इसके अंदर एक दिन थोड़ी सी चार्जिंग हुई, उसके बाद इसकी चार्जिंग लाइट बंद होगी, यानी ये चार्ज करना उसने बंद कर दिया। तो वो कस्टमर मेरे पास दोबारा आया कि भैया ये टॉर्च आपने क्या दे दिया, ये ख़राब निकल गई है, ये चार्ज नहीं हो रही। तो मैंने सोचा कि फ्रेंड मैं आपको भी थोड़ा सा बता दूं, क्योंकि इस टाइप की जो टॉर्च होती है उसके अंदर कोई पता नहीं होता कब कौन सी चीज़ खराब हो जाए, ठीक है। तो इसी तरीके से जब भी आपके पास ऐसी कोई टॉर्च आए तो आपको ऐसे बेसिक चीज़ें चेक करनी है। कई टॉर्च के अंदर मैं देखता हूँ फ्रेंड कि यहाँ से वायरें निकली होती है, यहाँ से वायर निकल जाती है या फिर यहाँ से निकल जाती है, उस वजह से भी प्रॉब्लम हो जाती है। और कईयों में ये होता है कि हमारी इंटरनली प्रॉब्लम होती है, कई बार पीएफ हमारा फटा होता है या कैपेसिटर हमारा फूल गया होता है, फट जाता है, तो इनका कुछ पता नहीं होता। चाइनीज आइटम होते हैं सारे, तो आप पहले वायर को चेक करा करो और उसके बाद इनके ये जो कंपोनेंट्स हैं, जो भी डायोड वगैरह या फिर कैपेसिटर वगैरह पीएफ लगा है, इनको चेक कर लिया करो। मोटा मोटा आपको चेक करना है, उसके बाद फिर आपको ऐसे चेक करते चलना है कि कहाँ से हमारी सप्लाई जा रही है, फिर आगे उसके बाद कहाँ पे जा रही है, इस तरीके से आप चेक करते चलो। अब ये टॉर्च कुछ पहले से चार्ज है तो ये देखिए थोड़ी बहुत तो ये लाइट जलेगी इसके अंदर, ये देख लो कुछ चार्जिंग है इसकी। तो बैकअप तो इसका काफ़ी अच्छा है, कस्टमर ने बताया, क्योंकि इसके अंदर बैटरी भी दो लगी है। लेकिन मैं ज़्यादा चाइनीज टॉर्चों पे विश्वास नहीं करता, लेकिन अब दुकान है फ्रेंड तो बेचनी पड़ती है ये सारी चीज़ें, लोगों को सस्ता भी चाहिए अच्छा भी चाहिए, तो कई बार ये अच्छा काम करती है। फिलहाल कस्टमर ने बताया कि बहुत बढ़िया बैकअप है इसका, उन्होंने जिस हिसाब से यूज किया हो, लेकिन बस प्रॉब्लम यही आ गई कि ये चार्ज नहीं हो रहा था। तो इस तरीके से फ्रेंड आप भी अपनी प्रॉब्लम को रिपेयर कर सकते हो, अगर आपके पास भी कोई टॉर्च है तो इस तरीके से आप चेक कर सकते हो। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो फ्रेंड तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें, और चैनल पे पहली बार आए हो फ्रेंड तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए फ्रेंड फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।